नमस्कार। अब हम बात करेंगे कि छोटे बच्चों में अगर कोविड हो जाता है तो उसका इलाज घर पर कैसे किया जाए। अगर कोई भी खतरे के लक्षण, जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि सांस की गति अगर उसकी 60, 50 और 40 से कम है अपनी नियत उम्र के हिसाब से, तो खतरे की कोई बात नहीं है। सामान्यतया जो लक्षण होते हैं, जो लक्षण विहीन बच्चे हैं उनमें तो ज़्यादा कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। जिस तरह अगर आप अपनी अपना दूध पिला रहे हैं तो दूध पिलाते रहें, जो खाना-पीना आप नियमित रूप से देते हैं वो सब बच्चों को देते रहें। जिन बच्चों में लक्षण पाए जाते हैं, लक्षणों में हो सकता है कि बुखार हो, खांसी हो, यही दो लक्षण हैं जो सबसे ज़्यादा परेशान कर सकते हैं। तो बुखार के लिए अगर एक साल से छोटा बच्चा है तो उसमें आपको ये समझना चाहिए कि छोटा बच्चा गोली नहीं खा सकता है, उसके लिए आपके पास पैरासिटामोल की ड्रॉप्स होनी चाहिए। वैसे तो अगर आप जिस भी गांव में रहते हैं वहाँ पर आंगनवाड़ी सेंटर होता है और आंगनवाड़ी सेंटर पर जो है वजन नापने की मशीन होती है। अगर वजन नापना आपके लिए अत्यंत आवश्यक है क्योंकि उसके बगैर आपको कभी भी ये नहीं पता चलेगा कि आपका बच्चा सामान्य ढंग से विकसित हो रहा है, उसका वजन नियमित रूप से बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है। तो एक बार अवश्य जाकर आप अपना वजन कराएं। विश्व स्वास्थ्य संगठन भी ये बात कहता है कि पहले साल में हर माह बच्चे का वज़न होना चाहिए। तो हम आशा करते हैं कि अगर आपका बच्चा एक साल से छोटा है तो आपको उसका वज़न पता होगा। तो अगर आपके पास पैरासिटामोल की ड्रॉप्स हैं जो विभिन्न नामों से आती हैं, हम किसी एक का नाम नहीं लेना चाहेंगे, तो उसके लिए एक हम छोटा सा फार्मूला आपको बता रहे हैं कि अगर मान लीजिए आपके बच्चे का वज़न पाँच किलो है तो आप उसको बुखार के लिए सात बूंदें दे सकते हैं। अगर उसका वज़न आठ किलो है तो आप उसको बुखार के लिए दस बूंदें दे सकते हैं। और ये दवा की डोज़ जो है वो आप चार से छः घंटे के अंतराल पर दोबारा से दे सकते हैं जितना बुखार है। अगर बुखार कम है तो दिन में तीन बार या चार बार दे सकते हैं, अगर बुखार ज़्यादा है तो चार से छः बार दे सकते हैं। दूसरी दवा जो आपको अपने पास रखनी चाहिए, जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जिसको हम बोलते हैं नमक का पानी, जैसे कि ये नेज़ो क्लियर या नॉर्मल सलाइन ड्रॉप्स होती हैं। नॉर्मल सलाइन ड्रॉप्स भी आपको मिल सकती हैं, बहुत सारे इसके भी नाम हैं और नॉर्मल सलाइन ड्रॉप्स के नाम से भी मिल सकती हैं, नेज़ल ड्रॉप्स के नाम से भी मिल सकती है। इसकी दो दो बूंद आप जैसे बच्चे में लक्षण हैं, अगर बहुत ज़्यादा तीव्र गति से उसकी नाक बह रही है या नाक बंद है तो आप चाहें तो दो दो बूंद उसकी नाक में हर घंटे पर भी डाल सकते हैं।
यदि बच्चे को साथ में खांसी भी है और आपके पास कोई भी चिकित्सक उपलब्ध नहीं है या चिकित्सा सुविधा उपलब्ध नहीं है, तो आप ये भी कर सकते हैं कि एक हम आपको एंटीबायोटिक बता रहे हैं, आप उस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर बच्चे का बुखार दो या तीन दिन से ज़्यादा रहता है, अगर आपके पास कोई और चिकित्सीय सुविधा उपलब्ध नहीं है। इसका नाम है एजिथ्रोमाइसिन। ये आपको सस्पेंशन की फॉर्म में मिल जाएगा। इसके प्रत्येक पाँच एम एल के अंदर 100 मिलीग्राम एजिथ्रोमाइसिन होता है और आपको अपने बच्चे का वज़न अगर 10 किलो है तो आपको ये पाँच एम एल दिन में एक बार देना है। अगर पाँच किलो वज़न है तो आपको ये ढाई एम एल दिन में एक बार देना है। तो इस तरह से एक साल से छोटे बच्चों का इलाज तो इस तरीके से किया जा सकता है। अब अगर बात करें हम एक साल से बड़े बच्चों की, तो एक से तीन साल के बीच में जो बच्चे होते हैं उनका सामान्य सामान्यतः वजन जो होता है वो 10 किलो से 16 किलो के बीच में होता है। तो उसके लिए आप पैरासीटामॉल का सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं और ऐसे बच्चों को पाँच एम एल पैरासीटामॉल का सिरप सिंगल स्ट्रेंथ जिसको हम बोलते हैं, पाँच एम एल में लगभग 125 मिलीग्राम पैरासीटामॉल होता है। तो वो पाँच एम एल दवा आप उसके बुखार के अनुसार चाहे तो तीन से चार बार या चार से छः बार, जितना तीव्र बुखार है उसके हिसाब से उसको दे सकते हैं। नेज़ोक्लियर ड्रॉप्स या नॉर्मल सलाइन ड्रॉप्स नाक में डालने के लिए, जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया है, वो आप फिर से दो दो बूंद डाल सकते हैं। उसके बाद बच्चे को भाप भी दे सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें भाप देते वक्त ऐसा ना हो कि बच्चे को आप जला दें। बच्चे को थोड़ा दूर रखिए, अपनी गोदी में रखिए और नीचे जो है आप उसको भाप निकालने वाला यंत्र अगर आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो किसी भी बर्तन में आप पानी उबालें और उससे थोड़ा दूर खड़े हो जाएं तो उससे उसको भाप चली जाएगी। तीसरी बात अब आ जाती है, अगर उसको खांसी है तो आपको उसको एंटीबायोटिक देना है। एंटीबायोटिक देने के लिए अब आप दूसरी स्ट्रेंथ की एंटीबायोटिक ले सकते हैं। सेम एंटीबायोटिक जो हमने आपसे पहले बताई, एजिथ्रोमाइसिन ही देनी है आपको, और आप इस उसमें डबल स्ट्रेंथ की एजिथ्रोमाइसिन ले सकते हैं जिसमें हर पाँच एम एल में 200 मिलीग्राम एजिथ्रोमाइसिन होती है। तो अगर आपका बच्चा एक से तीन साल के बीच में है तो आप उसको ये एजिथ्रोमाइसिन का ढाई एम एल, दो सौ मिलीग्राम वाली एजिथ्रोमाइसिन का ढाई एम एल दिन में एक बार दे सकते हैं। इसी तरह से अगर आपका बच्चा चार साल से छः साल के बीच में है तो उसका वज़न लगभग 16 किलो और 20 किलो के बीच में होना चाहिए, 22 किलो के बीच में होना चाहिए। तो ऐसे बच्चों को आप चार से पाँच एम एल एजिथ्रोमाइसिन दिन में एक बार दे सकते हैं। और जहाँ तक पैरासीटामॉल की बात है तो अगर आपके पास 125 मिलीग्राम वाला सिरप है तो आप उसको या तो दुगनी ताकत का पैरासीटामोल का सिरप ले सकते हैं, जिसमें 250 मिलीग्राम होता है पर पाँच एम एल, और उसको अगर आप देना चाहते हैं तो उसके तीन एम एल को तीन से चार एम एल ढाई सौ मिलीग्राम वाला पैरासीटामोल का सिरप हर चार से छः घंटे पर ऐसे बच्चों को दिया जा सकता है। इसके अलावा एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि ओ आर एस के पैकेट आपको सब जगह पर मिल जाएंगे। ओ आर एस का पैकेट आपको, आपको सब सेंटर पर भी मिल जाएगा। हो सकता है कि ये, ये आपको ग्राम प्रधान के द्वारा भी उपलब्ध करा दिया जाए या ग्राम सचिव के द्वारा भी उपलब्ध करा दिया जाए। तो ये पैकेट ओ आर एस का बड़ा पैकेट जो है, आप इसको एक लीटर पानी में घोल लीजिए और थोड़े-थोड़े अंतराल पर थोड़ा-थोड़ा पानी ये आप अपने बच्चों को पिलाते रहें। इससे केवल दस्त में ही नहीं देना है, कोविड में देखा गया है कि इवन वयस्कों में, बड़े व्यक्तियों में भी अगर इलेक्ट्रॉल पिलाया जाता है तो उनको, उनके अंदर कमज़ोरी कम आती है और उनके अंदर सुधार तेज़ी से होता है। तो ये सब चीज़ें अगर आप करेंगे तो आपके बच्चे स्वस्थ रहेंगे। आप अपने बच्चों का अपने ही गांव में, अपने ही घर पर इलाज कर पाएंगे। हाँ, अगर खतरे का कोई लक्षण होगा तो उसके लिए आपको तुरंत चिकित्सक की सेवाओं की आवश्यकता पड़ेगी। उसके लिए आप प्राइमरी हेल्थ सेंटर पर जा सकते हैं या कोशिश करते हैं, कोशिश की जाए अगर सरकार की तरफ से कि कुछ कॉल सेंटर्स बना दिए जाएं, कुछ टेलीफोन नंबर्स अगर बना दिए जाएं, कुछ डॉक्टर्स की टीम बना दी जाए, कुछ पैरामेडिकल वर्कर्स की टीम बना दी जाए, जो समय-समय पर ड्यूटी के हिसाब से, आठ-आठ घंटे की ड्यूटी के हिसाब से वो आप पर, आप, आपको लोग फ़ोन नंबर पर उपलब्ध हों, तो उनसे आप परामर्श उचित तरीके से ले सकते हैं। अगर इस तरह की चीज़ें हर गांव के अंदर करी जाएं तो मैं समझता हूं बच्चों में कोविड का प्रकोप काफ़ी हद तक हम समाप्त कर पाएंगे, अच्छे ढंग से कर पाएंगे, मृत्यु से बच्चों को बचा पाएंगे, उनके स्वास्थ्य का ध्यान रख पाएंगे, उनको स्वस्थ और सुरक्षित रख पाएंगे। कृपया करके जो मैंने बताया है इसको बार-बार सुनें और इसको याद रखें और जब भी आवश्यकता हो इसको फिर से सुनें और फिर से अपने बच्चों का इलाज अपने घर पर इस तरह से करने का प्रयास करें। ये एक मानव त्रासदी है, हम सब बहुत ही कठिन समय से निकल रहे हैं, हमें एक दूसरे के साथ सहयोग करना चाहिए। इसीलिए ये ऑडियो क्लिप मैंने आप सबके लिए बनाया है। मुझे उम्मीद है कि ये आप सबके लिए लाभप्रद होगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।